अलो क्लास, वेलकम बाक बच्चों, लो प्यारे बच्चों, स्टार्ट कर रहे हैं लेक्चर आज का, लेकिन सबसे पहले बेटा प्रॉब्लम की बात कर रहा हूं, मैं, कोश्चन नमबर 1-10 होमवक थे, प्रॉब्लम है 8-1, ठीक है न, ऐसा ही है न, बभू एक बार रीड करना 8-1, बभू, रीड करना, एक बार, क्रॉश्चन नमबर 1, कहता है बेटा, इंक्रीज इंवेस्ट की बात बोलता है, साथ में एक इंक्रीज इंकम की बात बोलता है, बभू, क्या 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 चल्कूलेट कर सकता हूं, है गर मैं फोर्मला लगाहन, डिल्त य अपावन डिल्टा है, क्या क्या क्यलकूलेट हो जाएगा, क्यलकूलेट हो जाएगा, तो बेटा, क्या के का ऐक दूसरा फोर्मला है, 1 उपन- MPS, तो बेटा MPS calculate हो सकता है, लेकिन problem का है, इसकी statement में problem है, वो कहता है, an increase in investment by 5000 crore lead to the increase in income, which is 4 times than the increase in the investment, income में increase कितना कहता है, देखो सुनो, मैं K की value निकाल रहा हूँ, क्या कहता है बेटा, वो increase in investment जतना है न उसकी वज़े से income increase होगा, which is 4 times more than the increase in the investment, अब सोचो बेटा, मैं बोलता हूँ, अगर यह बोलता है, which is 4 times than increase in investment, जैसे बोलता है, तो मैं बेटा income की value पुट कर देता, 4 times of investment, लेकिन इसने ऐसा नहीं बोला, इसने क्या बोला, धंग से पढ़ लो, income में कितना increase हुआ, 4 times more than the increase in investment, मतलब के इस बात का, देखो क्या गयता है, 4 times तो हुआ ही हुआ, 4 times more than the increase in investment, मतलब, जितना increase in investment है, वो तो हई है, 4 times more है, सर स्टेटमेंट पढ़ लो, एक बाद धंग से, ऐसा भी कह सकता था, वो increase in national income is 4 times of the increase in investment, अगर यह बोल देता, 4 times है, तो तो बेटा सीधा ही कहानी कहता, मतलब, जितना increase in investment है, 4 times more than the increase in investment, मतलब, जितना increase in investment है, वो तो हई है, 4 times more है, यानि की बेटा, total 5 गुन है, सर स्टेटमेंट कही खेल है, समझा यह बाद, दुबार बुलनू एक बार बाद, बाभू, स्टेटमेंट पढ़ना सीख जाओ, more than the increase in investment, एक इंसान यह भी बोल सकता था, increase in national income, which is 4 times of the increase in investment, 4 times of the, अगर बोलता 4 गुना है investment का, तो ठीक है 4 गुना है, अगर 4 गुना होता, तो बेटा, के की value क्या निगलती, डल्ता है, income कितना increase हुआ, 4 गुना investment का, 4 times of the investment, चलो जाए, 4 times more than the increase in investment, 4 गुना जादा, जितना increase in investment है, वो तो हई है, 4 गुना और जादा, ठीक है न, तो जितना increase in investment है, वो तो हई है, 4 times more than the increase in investment, 4 गुना और जादा, यानि की total 5 गुना, यहां से यही तो value आई, delta y की 5 delta है, तो बस होगी कहानी, अगर मैं इसकी value पुट करू, 5 delta है, यह delta है, यह cancel करा, के आगया 5, के अगर 5 आगया, तो बेटा, MPS कितना आगया, 0.20 जिस इसकी problem थी बताओ, clear है, बढ़ाएं बात को आगे, बाबो हम example करें, इन तक, ऐसा ही है, और बेटा, question 1 to 10 हो करें, ठीक है, मैं एक बड़ 22 से example start कर देता हूं, मैं तो यही सुतना हूं, 22 से start कर देता हूं, 16 to 21 तो कुछ भी नहीं है, वो मैं home work देता हूं, आज का home work लि 16 to 21, ठीक है, जी, 22 से मैं कर देता हूं, चलो जी, बाबो, example number 22 से मैं कर रहा हूं, 21 तक home work है, और यह बेटा, यहाँ पर एक heading भी चेंज होई है, practical on determination of equilibrium level, ठीक है, जी, खार कर मुश्किल नहीं है, बात कुछ भी, पढ़ते हैं, बबो, क्या कहता है, example, calculate the savings, AD, AS, and determine equilibrium level, if investment is fixed at 100 करोड, मुझे calculate कर रहा है, savings, AD और AS, और बेटा, मुझे क्या कहता है, determine भी कर देना, कि equilibrium कहाँ अचीव हुआ, और बेटा question कहता है, investment is fixed at 100 करोड, यानि कि whatever the level of income में भी, investment is 100, ठीक है जी, income, 0, 100, 200, 300, 400, 500, और consumption भे बेटा 50 से शुरू करके 50 का ही gap है, ठीक है जी, लो, कहा रहे बच्छो, करते हैं start, पभू, example number 22 है, मुझे देता है, income, 0 से लेगर 100, 100 का gap है, 500 तुक, और बेटा consumption 50 से start है, और 50-50 का gap, बताओ जी, कोई दिक्कत, कोई फर्शानी है तो नहीं, ऐसा ही है, बेटा मुझे क्या-क्या calculate करना है, saving, AD और AS, investment भी given है मेरे को, ठीक है न, investment भी given है, मैं लिख देता हूं, investment is fixed at 100 करोड, ठीक है न, मैं एक बात पहले भी बोल चुक हूं, दुबारा बोल देता हूं, बाभू देखो, जैसे आप यह लिखते हो न, मैं most of the time, मैं यह गलती करता हूं, मैं CR करोड लिखना भूल जाता हूं, तो numerical करते है टाइम ही मैं बता देता हूं, मैं अगरो के शुरू में लिख दिया, गरो figures जो भी दिया हूं, lakhs तो lakhs, crores तो crores, thousand तो thousand जैसे भी दिया हूं, तो सबसे पहले लिख दो से आपकी duty खतम हो गई, बभू अब savings निकालनी है, कितना simple बात होगी बभू, income या तो consume होती है, या तो save होती है, तो saving कैसे निकल सकती है, y-c, y-c, minus 50, 0, 50, 100, 150, 200, कोई दिक्कत तो हो ने, easy, बभू, और क्या calculate करना है, वैसे तो देखो, कहानी तो यहीं पूरी हो जाती, अगर सर्फ इतना काउता, determine equilibrium, तो भाई, equilibrium दो जगा पर होता है, as per Keynes, there, 80 is equal to, yes, and s is equal to i, तो भाई, at the income level of 300, s और i बराबर है, यानि equilibrium point, पता लग क्या हमारे को 300 की income, ठीक है न, लेकिन उसने मुझसे ad और as मांगा था, तो भाई निकाल दो, ad c plus i, और as का formula बदाएगा मुझे, किस से बुच्छो, rn बदा भाई क्या formula होता है, as का formula क्या होता है, as beta income kb बराबर होता है, और income या तो consume होती है, या तो save, ठीक है न, c plus i, बाभू, 150, 200, 250, 300, 350 और 400, कोई दिखकत तो हो नहीं, और as किस के बराबर है, income के, logic, तो यह रही beta, ad equals to as, ठीक है न, तो equilibrium तो वहीं पर आना था, जाने, सो रही आया, ठीक है, simple question, दीरे-दीरे level बढ़ता चलेगा, चलो जी, बभू, start करते हैं, next one, question number 23, अब एक बार ना, सिर्फ question read करना मेरे साथ साथ, देखते हैं, क्या पता आप भी कर पाओ, हो खुद से, suppose investment in the economy is fixed at 40, 40 higher level पर, the consumption expenditure at the different level of income is given in the following schedule, मुझे income 200 से start करके 700 देता है, with the gap of 100, consumption start करता है, 80 का gap है, ऐसा ही है, सर मुझसे पूचता क्या है, on the basis of given schedule, answer the following question, calculate AD and AS for all the level of income, level of income, AD and AS तो निकली जाएगा, at what level of income, will the economy be at equilibrium, तो सर जहाँ S और I बराबर हो या AD और AS बराबर हो, वहाँ पर equilibrium अची बजाएगा, income बता देना, third one, state the level of income where total saving is negative, जहाँ कहीं भी negative आए, बता देना, इस income के level पर saving negative आ रही है, और बता देता हूँ सिर्फ 200 पर आएगी, यहाँ से पता लग रहा है मुझे तो, income minus consumption, यहाँ तो आएगा minus 20, यहाँ 0, यहाँ से positive, ठीक है ना, थोड़ा जल्दी जल्दी सोचो, चलो जी, fourth one, are saving and investment equal at the equilibrium level of income, का होगा, यह तो करने की बिर्द निया है, इस लिखो तूम, ठीक है ना, क्या कह रहा है वो, equilibrium पर S.O.R.I. बराबर होगा, तो S.O.R.I. जहाँ बराबर होते है, वहीं तो equilibrium होते है, क्या बात कर रहे हो, ठीक है ना, अच्छा इसका तो एक number होना भी निची है, ऐसी फ्री में पास कर दो इनको कंजरो को, मुश्किल बनाओ वेपर, calculate MPC and MPS when the income increases from 400 to 500, कहता है, income जब 400 से 500 हो गई, तो बेटा मुझे क्या बताना है, MPC और MPS बताना है, बबो, तो निकल जाएगा MPC और MPS जब income 400 से 500 हो गई, income जब 400 से 500 हो गई, income में change कितना, 100, consumption में change कितना, 80, तो MPS कितना आगया, 80, डेल्टा C अपाउं डेल्टा आप है, ठीक है न, तो अगर MPC 0.80 आगया, तो बेटा MPS क्या आएगा, 0.20, ठीक है न, what will be the AD at the income level of 300, 300 पे कितना होगा AD, 300 पे C ब्लस आइना, C यह रहा, I 40 था शायत, ठीक है न, 340, तो सर, हो जाएगा, सिर्फ आपको क्या करना है, schedule ready करना ही है, ठीक है न, मैं बता रहा हूं, करो क्या, income सेम उतारो, consumption सेम उतारो, I की value लिखो, S की value लिखो, AD और AS लिखो, इतना करो, और फिर बताओ, क्या 6 के 6, answer मिले के नहीं मिले, ठीक है न, नहीं मिलेंगे तो मैं कराऊंगा, करो जी start, सर, देखो, लेगे न, time limited और bet चले का साथ, ठीक है न, आप देखो, किसी की speed बहुत slow सकती, किसी बहुत age, ठीक है न, हम चलेंगे, ठीक है, ठीक है, time कितना हो रहा है, मेरी तो घड़ी में 4, 24 हो रहे है, ठीक है, न, चार मिनट और दे रहा हूँ, चार मिनट में question करके side हो जाओ, उस, next example कर रहे हैं बेटा, मेरे साथ साथ आप रीड करेंगे सिरफ, read करना है बेटा, example number 24, given consumption function, c is equals to, यह तो नहीं हम बताना है न क्या होता है, तो पता ही है विसले chapter से, consumption function given है, 100 plus 0.75y, ठीक है अच्छा, comparison करो, तो c के बराबर होता था, c bar plus by, that means c bar is equals to 100 and b is equals to 0.75, ठीक है जी, बाभू, आगे बोलता है, investment expenditure is 1000, calculate equilibrium level of national income, और consumption expenditure at the equilibrium level of national income, मुझे calculate क्या करना है बेटा, national income at the equilibrium level, प्यारे बच्चों महीं तरफ देखना, मुझे income calculate करनी है, जब equilibrium अच्छी हो, तो बेटा, income वैसे या तो consume होती है, या तो save, और बेटा, जहां कहीं equilibrium होगा, मैं s और i बराबर ही तो होंगे ना बेटा, इस क्या कहता है, ad is equal to s, and s is equal to i, तो बेटा, क्या मैं formula यूज़ कर सकता हूँ, मुझे national income निकालनी है, क्या मेरे को c की value पता है, बिल्कूल पता है, c का function put कर दो पूरा, और क्या मुझे investment भी पता है, बिल्कूल पता है, जब इदर आ जाएगा तो negative हो जाएगा, तो 1 में से, अगर 0.75y चला गया, तो कितना आएगा, 0.25y is equal to 1100, यानि कि y होगा 4400, कैसे सोचा, मैंने तो 4 से गुना कर दी दोनों दरो, जल्दी सोच लो, यह 1 हो गया ना, यसी 4 से multiply करी, 140 तो है यह, जल्दी सोचना आप तुम देखो, कैसे सोचना है, कुछ तो divide करेंगे, फिर वो decimal लटाएगे और 00 करते रहेंगे, जितना जल्दी कर सकते हो, जितना अच्छे से कर सकते हो, ठीक है ना जी, सेकेंड पार्ट, consumption expenditure at the equilibrium level of national income, consumption बतानी है, जब economy equilibrium बरो, सरवाई की value, put कर तो 4400, same equation में, consumption ही तो बताना है ना, low जी, 4400, 3400, ठीक है ना, कोई देखत तो नहीं, या एक और तरीका भी था करने का, आप कहते है, y की value 4400, c निकालना है, i की value 1000 है, तो c आ जाता बेटा 3400, ऐसे भी निकाल सकते हैं थे consumption की value, कोई दिक्कत तो नहीं, फटावट से करके दिखाऊ, अपनी copy में, खुद से, बेटा, example number 25, is on a similar line, जैसा example number 24 था, मैं read कर रहा हूं, करना आप नहीं है, in an economy, the consumption function is, c is equal to 500 plus 0.75y, where c is the consumption expenditure and by the income, calculate the equilibrium level of income and the consumption expenditure, when i is equal to 5000, तो सेम फ़र्मला लगाओ, income या तो consume होती है या तो save, और बेटा, at the equilibrium level, saving is equal to investment, तो फ़र्मला बनेगा, c plus i, c function पूरा put करो, जैसा दिया वाय, आई, 5000 put करो, शेद दोनों में लागे 55,004,00, 22,000 आए होगा, ठीक है ना, 22 में से 5 minus कर दो, तो 17 क्या सपस, वो आए होगा, 27 आएंगे, करके बताओ फटावट से, लो बाभू, next example कर रहे है, example नमर 26, फहले तो महीं करूँगा एक बार, the saving function of an economy is, s is equal to minus 200 plus 0.25y, ठीक है, saving function given है, saving function यादे कैसा होता है, minus c bar plus 1 minus by, ठीक है ना, यादि कि minus c bar is equal to minus 200, c bar कितना हो गया, यही पूछा है, second part में autonomous consumption कितनी होगी, यह तो कहार हमने मुझ जवानी calculate कर लिया, खैर पढ़ते चलो, the economy is in equilibrium when the income is equal to 2000, कहता है, economy बिल्कुल equilibrium में आ जाती है, जब income 2000 हो तो, ठीक है, जी आ जाती है तो, कहता है, calculate investment expenditure at the equilibrium level of income, autonomous consumption और investment multiplier, बाभू, सब कुछ निकल जाएगा और बहुत easily निकल जाएगा, saving function आपको given है, minus 200 plus 0.25y, CVSC sample paper 2010, मेरे time के sample paper का, आपको वो question भी दिखाऊँगा, जो मेरे board के exam में आया था भी, यह पुछा ना, पभू, आप कोई नहीं, एकली ब्रियम पे पहले S ही निकाल लो, एकली ब्रियम level of income कितना है, 2000, चालो, एकली ब्रियम पे मैं तो S की value ही निकाल रहा हूँ, तो बेटा S की value आ गई 500, तो यह आ गया S 300, S आ गया ना 300, एक बात बताओ, एकली ब्रियम पे S और I बराबर होते हैं के नहीं, जब S आ गया, तो बेटा यही तो बराबर होगा I के, तो I भी कितना हो गया 300, तो यही तो बुछा था उसने investment कितनी होगी equilibrium पर, तो क्या मेरा पहला बाट solve होगया, दूसरा बाट, सर, S function, autonomous consumption पुछा है, S function बराबर होता है, minus C bar plus 1 minus BY, on comparison मुझे पता लगा कि minus C bar बराबर है, minus 200 के, तो बेटा autonomous consumption कितनी, 200, तीसरा बाट, बेटा on comparison मुझे यह भी तो पता लगा कि 1 minus B, कि 0.25 के बराबर है, यानि कि बेटा 1 minus B क्या होता है, B क्या होता है, MPC, तो यानि कि MPS किसके बराबर है, 0.25 के और उसने मुझे से 3rd part में क्या पूछा, multiplair, multiplair क्या होता है बेटा, K, K का formula लगा तो जो MPS की sense में है, 1 by 0.25, यानि कि के आगया 4 times, तो दिक्कत तो नहीं, simple one, कुछ मस्कील को बलाओ, clear है सबको, बढ़ाएं बात को आगे, यह भी मैं आपसे नहीं करवारा, कुछ और कराता हूं, यह प्राय करो, question, example हमा 27, पहरी try आपकी है, अब कितना simple one है, saving function given है, investment 100 CR given है, आपको भूलता है, determine level of income when saving will become zero, वो income बतातो, जब saving zero होगी, saving को zero रख दो, 500 इतर आजाएगा, income अपने आप y निकल कर आएगा, यह तो पूछ उसने आपसे, और second part में पूछता है, वो level of income बना तो, जब saving investment के बराबर हो, बाबू saving की value या कर दो, i जब investment के बराबर हो, i किस के बराबर है 100 के, तो 100 is equal to, minus 500, plus 0.25y, यह उदर चला गया positive हो गया, और बेटा दोनों तरह अगर आप 5 से multiply करो, तो हो गई कहानी, 5 कितना आ गया, 3000, simple one, ठीक है जी, अब आज example इसमें 31 तक है इस book में, जो मैं करा रहा हूं, 31 में एक भी नहीं बचेगा, अब ही करने है, चलो लेकर के दिखाओ यह बला, पहली try आपकी है, पहली try आपकी है, पहली try आपकी है, ऐसा question paper में हुईद कर सकते हो, एक अच्छा question है बीटा, पढ़ते हैं इसके बारे में, equilibrium level of income in the 5,000 crores, the autonomous consumption is equals to 250 CR, आई बेटा मुझे 1000 crores, और पूरता क्या है बेटा, consumption expenditure at that, equilibrium level of national income, लो पहरे बच्छो, start करते हैं, जो जो पूरते का एक बार वो मेर को आप बता दे मुझे बेटा, national income given at 5000, autonomous consumption, और investment शायद 1000, उचसे पूछा बेटा, यह equilibrium level पर income है, मुझे इसने पूछा, consumption कितनी होगी at equilibrium level of income, सबसे पहले तो मैंने formula लिखा, income या तो consume होती है या तो save, और equilibrium होगा, तो बेटा, S और I बराबर होगा, और यह मुझे 5000 given है, consumption मुझे निकालना है, और investment मेरे को given है, तो बेटा, 30 equals to 4000, कोई दिक्कत तो हो नहीं, second part में मुझे क्या निकालना है, MPS, second part में मुझे क्या निकालना है, MPS निकालना है, में तब देखना बेटा, बड़ा simple तरीके से MPS निकल सकता है, at the equilibrium level पूछा है, मुझे MPS की value क्या होगी, तो बेटा, देखो simple सी बात, आप S function लगाओ, S function किसके बराबर होता है, minus C bar, plus 1 minus B, मतलब MPS, 1 minus B का मतलब क्या होता है, MPC, मतलब MPS, क्योंकि इसमें MPS ही निकालना है, इसलिए मैं सिद्धा इसको MPS ही लिख रहा हूँ, multiplied by the income, क्या बेटा मेरे पास S है, क्योंकि बेटा equilibrium level पर S और I बराबर होता है, आई तो है न, आई कितना है बेटा, 1000 तो S ही तो है मेरे पास, क्या मेरे पास autonomous consumption भी है, बिल्कुल है बेटा, 250, MPS मुझे निकालना है, और income भी है, मेरे पास बेटा 5000, यह उदर जाएगा positive हो जाएगा, 1250 is equal to MPS multiplied by the income, ठीक है जी, बेटा MPS आ जाजएगा, यह divide में आ जाएगा, MPS is equal to 0.25, यह है, क्या निकालना है thought part में, investment multiplier, saving function लिखना है, low, यह तो और उच्छा होगया, saving function, S is equal to minus C bar plus 1 minus BY, बभू, autonomous consumption 50 है, तो यह minus 250, 1 minus B, मतलब MPS, यह मैंने अभी calculate करा, yellow, saving function, k की value, तो बेटा k और simple हो गया, कि किसके बराबर है, 1 upon MPS k, यानि की k आ गया होगा, 4 times, चलो, 5th one, break-even level of income, अब सुन लो बेटा, बभू, break-even level of income, break-even की 2 property थी, y is equal to c, and s is equal to 0, बभू, यह रहा s function, s को रखो 0, जो income आएगी, break-even level of income, कितनी आएगी 1000, 1000 आ रही होगी न, हाँ इतना तो सोची लिया, इंकम 1000 आ जाएगी, आपर calculate कर लेना, कोई दिकत तो नहीं, बभू, करते हैं एक आत question और, फिर्श करेंगे बैच कुली, मुश्किल, मुश्किल, है नहीं कुछ भी, सर, 29 और 30 भी example homework लिख लेना, जिनके पास नहीं होगी, old book में PDF शेयर करतूंगा, और आपको अपनी बुक से भी example, नई बुक से भी करना है, मैं नई बुक की भी PDF शेयर करतूं, Example, अभी मैंने दो homework दे दिया है, अलग-अलग category के, 16 to 21, 29 और 30 example, 31 एक बार must try question, एक बार आप कर रहे हैं, पड़ा पड़ से करना, हाँ, नहीं हाँ, यह वाला particular example ना, lack of data पर बेस था, मुझे नहीं बता आपनी क्या सोचा, कहीं बड़ लिखा वह है, equilibrium है, जबदस्ती मानना, मैंने बोला, lack of data था इसमें, मुझे से पूछता है, national income बता दो from the following, autonomous consumption है, MPC है और investment है, ज़र national income बतानी है, वो तो C plus S होता है, प्रेस तो कहीं है नहीं, C के लिए data तो है ना, C function बन तो सकता है ना, C function तो बन जाएगा, C bar plus BY, तो C भी है आपके पास बेटा, C bar भी है आपके पास, और BY यह लो, C function बन तो रहा है बेटा, लेकिन ऐस तो बिल्कुल नहीं बन सकता फिर इसस आप से सोचा जाए, जब रदस्ती मानने हैं तो नहीं equilibrium है, और मानना पड़ेगा इसके बेना guardian चलेगी, ठीक है ना, मैंने मान लिया कि equilibrium है, बाबु, C की value पुट कर दी, C function पूरा, और investment की value होजे गेवन है 50, बाबु, अब solve कर लो, यह 0.80 उदर चला जाएगा तो यह बचे का 0.205 equals to 150, बाबु, Y is equals to 750 करूज, कोई इकत तो नहीं, ठीक है, बाबु, इसमें आपकी practice है जतनी भी करना चाहो, अब unsolved question में ऐसे 5 कर लाना, 11 to 50, ठीक है, क्योंकि मैं ज्यादा नहीं बढ़ा रहा, कल last day हम numerical करेंगे, ठीक है, परसो नया chapter शुरू करेंगे, परसो ही खतम हो जाएगा, आज के लिए हम इतना यह रखने हैं व्यारे बच्चों, बाबाई